हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज का वीडियो है हॉप्सकोच शॉपिंग हॉल मेरी जो 12 साल की बेटी है उसके लिए मैंने कुछ ड्रेसेस और हैर एक्सेसरीज मंगाई थी हॉप्सकोच से तो उन सबी ड्रेसेस का और एक्सेसरीज का मैं रिव्सकोच से मंगाती रहती हॉँ लेकिन यह मेरा पहला वीडियो है जिस में मैं रिव्सकोच का तो अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकन को प् तो चलिए, without wasting more time, let's get started सबसे पहला जो ड्रेस या फिर अभी सर्दी आ रही है तो मैंने स्वेट शर्ट मंगाया था बहुत ही क्यूट सा कलर है इसका फैब्रिक वाइज, क्वालिटी वाइज बहुत पसंद आया मुझे और डिजाइन भी इसकी बहुत यूनीक है मेरी बेटी ने पहना था ये तो बहुत क्यूट लग रहे थी मुझे बहुत पसंद आया मैं सभी ड्रेस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप चेक कर सकते हैं माटेरियल वाइज क्वालिटी वाइज ये बहुत पसंद आया तो ये था मेरा फर्स्ट पर्चेस नेक्स्ट जो लिया था मैंने वो है ये नाइट ड्रेस साइज इसकी वन तो टू येर्स के लिए है और फैबरिक इसका कॉटन माटेरियल में है बहुत ही कमफर्टेबल फीलिंग लगती है बच्चों को सोते वक्त तो मुझे बहुत पसंद आया इसके नेक पे फ्रिल की डिजाइन है और इसकी जो पैंट है इसके वो नीचे भी फ्रिल है यहां पे तो यह सेट मुझे बहुत पसंद आया अभी सर्दियों के लिए तो फुल कपड़े ही चाहिए बच्चों के लिए नेक्स जो है वो शॉर्ट एंड टॉप का सेट लिया था मैंने पफी स्लिव और कलर भी बहुत प्यारा है यह भी साइज तू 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 त्री यर्स के लिए तो अभी मेरी बेटी तू यर्स की होने वाली है लेकिन मैंने थोड़ा बड़ी साइज का लिया है क्योंकि बहुत जल्दी बच्चों को कपड़े छोटे हो जाते हैं और इसके नीचे यह शॉर्ट्स है वो भी बहुत क्यूट है इसके नीचे फ्रिल है तो यह दोनों सेट बहुत ही क्यूट पेरिंग है इसकी मुझे बहुत पसंद आया आप भी ज़रूर ट्राइ कीजिए होप स्कॉच अगर नहीं करते आप उनलाइन शॉपिंग तो उसके रिटन पॉलिसी बहुत अच्छी है और फैब्रिक क्वालिटी तो बेटर ही है बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के ड्रेसेस वो प्रोवाइड करते है निक्स्ट यह स्कर्ट और टॉप का सेट है यह साइज भी टू टू थी यहर्स के लिली है मैंने क्योंकि वन टू टू यहर्स लो ना तो बहुत जल्दी छोटा हो जाएगा साइज यह कुछ दिनों तक तो आराम से चल जाएगा टू थी यहर्स की साइज ने तो बच्चों की बढ़ती एज में बहुत जल्दी छोटे हो जाते कपड़े और उसके नीचे है यह स्कॉर्ट कि बहुत ही प्यारा लागा मुझे यह ड्रेस तो मैंने यह पर्चिस किया है तो यह थे कुछ ड्रेस जो मैंने मंगाय थे एक और ड्रेस मंगाया था लेकिन वह अभी तक नहीं आया शिप्मेंट डिले हो गई उनकी क्यूंकि वह स्टीच करने में टाइम लग रहा है लेकिन अगर आप मेरे वीडियो करते हैं तो आप मेरा आने माला दिवाली ब्लोग जरूर देखिएगा उसमें मैं उसको वह लेंगा पेनाऊंगी जो हॉप्सकोच से मैंने मंगाया है तो वह वला व्लोग आप जरूर देखिएगा तो उसमें आप देखेंगे कि वह लेंगा कैसा लग रहा है मेरे बीटी के ओपर और नेक्स्ट मैंने ली थी कुछ एक्सेसरीज हैर एक्सेसरीज इस तरह का बन बो है यह यह फाइकस से टाया था पुरे कलरफुल बोज है इसमें तो यह भी बहुत क्यूट लगता है बच्चों के ओपर नेक्स्ट जो लिया थी हैर एक्सेसरीज है नेक्स्ट जो ली थी वह भी एक हैर एक्सेसरी है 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 फेस्टिव सीजन आ रहे है तो बच्चों के लिए कुछ गोल्डन कलर का अच्छा लगता है कुछ भी हम लोग ट्राडिशनल पहनाते हैं तो उसके हैर भी बहुत बड़े है तो इसके लिए मैंने यह पीन्स मंगाई थी नेक्स्ट जो मंगाई था मैंने मैंने तो बच्चे दीवाली चार पाच दिन चलती है तो अलग अलग तरीके के ड्रैस और अलग अऱ अलग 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 वराइटी के ड्रैस पहनते बच्चे और जब वो चुटे रहते बहुत लगते है तो उनको सजाने में बहुत अच्छा लगता है और लड़किया तो कुछ भी पहने तो अची लगती है माबब के लिए तो प्यारी रहती है यह 149 की है यह पीन तो उसके लिए जो मैंने लेंगा मंगाया है उसके उपर यह परसेक्ट मैच हो जाएगी और सो फ्रेंड्स यह था मेरा रिव्यू अप्सकोच के ड्रेसेस और हेर एक्सिसरीज का यह वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में थांक्यो फर वाचिंग